नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Update में। मैं बता दूं दोस्तों कि आज मैं इस वीडियो के माध्यम से भारत की Surya missile और दोस्तों रसिया की RS-28 Sarmat missile के बीच में कंपेयर कराने वाला हूं। और दोस्तों दोनों के कंपेयर से जानेंगे कि किस देश की missile सबसे घातक या फिर खतरनाक साबित हुई। उससे पहले दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हमारे द्वारा अपलोड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों देशों की missile के टाइप की। दोस्तों जहां पर Surya missile भी ICBM missile यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक missile बताई जाती है, वहीं मैं बात करूं Sarmat missile की, दोस्तों यह भी ICBM यानी कि इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक missile बताई गई है। बात करें जहां पर Surya को इंडिया में ही बनाया गया है, वहीं मैं बात करूं Sarmat की, तो दोस्तों इसको भी रसिया में ही तैयार किया गया है। बात करें डिजाइन की, तो दोस्तों जहां पर Surya missile की डिजाइन डीआरडीओ द्वारा दी गई है, वहीं मैं बात करूं अगर दोस्तों मैन्युफैक्चर की, तो Surya missile का मैन्युफैक्चर बीडीएल यानी भारत डायनेमिक लिमिटेड द्वारा किया गया है। वहीं मैं बात करूं Sarmat missile के मैन्युफैक्चर की, तो दोस्तों इसको कॉस्मॉस और दोस्तों एमपीओ द्वारा तैयार किया गया है। अब बात कर लेते हैं दोनों देशों की missile की लंबाई के विषय में। जहां पर Surya missile की लंबाई 40 मीटर तक बताई गई, वहीं मैं बात करूं Sarmat missile की लंबाई के विषय में, दोस्तों इस missile की लंबाई 35.3 मीटर तक बताई जाती है। बात करें मॉस की, दोस्तों जहां पर Surya missile का मॉस 70,000 किलोग्राम तक बताया गया है, वहीं मैं बात करूं Sarmat missile के मॉस के विषय में, तो दोस्तों इसका मॉस 208 टन तक बताया जाता है। बात कर लेते हैं दोनों देशों के missile में लगने वाले वारहेड की। दोस्तों जहां पर Surya missile में 3 से लेकर 10 अलग अलग वारहेड का इस्तेमाल किया गया है, वहीं मैं बात करूं अगर दोस्तों Sarmat missile में लगने वाले वारहेड की, दोस्तों इसमें थर्मोन्यूक्लियर और हाइपरसोनिक ग्लाइड व्हीकल का इस्तेमाल किया गया है। अब बात कर लेते हैं दोनों देशों के missile में लगने वाले इंजन की। दोस्तों जहां पर Surya missile में 2 और third liquid fuel motor engine का प्रयोग किया गया है, वहीं मैं बात करूं Sarmat missile में लगने वाले इंजन की, तो दोस्तों इसमें 3 stage solid liquid motor engine का प्रयोग किया गया है। दोस्तों बात कर लेते हैं दोनों देशों के missile की ऑपरेशनल रेंज की। दोस्तों जहां पर Surya missile की ऑपरेशनल रेंज 12,000 से 16,000 किलोमीटर तक बताई जाती है, वहीं मैं बात करूं Sarmat missile की ऑपरेशनल रेंज के विषय में, तो दोस्तों इसकी ऑपरेशनल रेंज 18,000 किलोमीटर तक बताई गई है। बात करें मैक्सिमम स्पीड की, दोस्तों जहां पर Surya missile की स्पीड 27 मैक यानी कि 33,000 किलोमीटर तक बताई गई है, वहीं मैं बात करूं अगर दोस्तों RS-28 Sarmat missile की मैक्सिमम स्पीड के विषय में, दोस्तों इसकी भी लगभग इसी के आसपास बताई गई है। बात करें लॉन्चिंग प्लेटफॉर्म के विषय में, तो दोस्तों जहां पर Surya missile को टीईएल missile द्वारा लॉन्च किया जाता है, वहीं मैं बात करूं अगर दोस्तों RS-28 Sarmat missile के लॉन्चिंग प्लेटफॉर्म के विषय में, दोस्तों इसको SILO द्वारा लॉन्च किया जाता है। सो गाइस ये तो हुई दोनों देशों की missile कंपेयर, लेकिन दोस्तों इस पर आपका क्या कमेंट होगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बताइएगा। साथ ही जल्दी अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हमारे द्वारा अपलोड वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।